बुने हुए कपड़े के ऑफ ग्रेन को सही करना। अगर आपको बुने हुए कपड़े पर ग्रेन की परेशानी दिखती है तो आप उसे ठीक नहीं कर पाएँगे उन तरीकों से जो आपने गुथे हुए कपड़े पे लागू किया था। इस पाठ में आप बुने हुए कपड़े पर ग्रेन की समस्या को दूर करना सीखेंगे। उद्देश्य। इस पाठ के अंत में आप बुने हुए कपड़े की ग्रेन की परेशानी को ठीक कर पाएँगे। बेस्टिंग, जो कि अस्थाई सिलाई है, तथा आड़े तिरछे फंदे के साथ साथ काटना बुने हुए कपड़े में ग्रेन की समस्या को सही करने की विधि है। आइए अब हम देखें आड़े तिरछे फंदे के साथ साथ बेस्टिंग कैसे करें और उसकी कटाई कैसे करें। कदम एक, आड़े तिरछे फंदे के साथ साथ बेस्टिंग यानी अस्थाई सिलाई करें। एक सीधी रेखा मिलने के लिए विरुद्ध रंग के धागे का उपयोग करें और आड़े तिरछे फंदे के साथ साथ बेस्टिंग करें। कदम दो, बेस्टिंग रेखा के साथ साथ काट छाट करना। अब बेस्टिंग की रेखा के बराबर काटें। इससे आपको कपड़े को मोड़ने के लिए तथा पैटर्न बिछाने के लिए सीधी रेखा मिल जाएगी। इस तरह हम इस पाठ के अंत में पहुँच चुके हैं। चलिए याद करें कि बुने हुए कपड़े को कैसे बेस्टिंग जैसे अस्थाई सिलाई और कटाई से ठीक किया जाए। कदम एक, आड़े तिरछे फंदे के साथ साथ बेस्टिंग यानी अस्थाई सिलाई करें। कदम दो, बेस्टिंग रेखा के साथ साथ काटें। अब आप सीख चुके हैं कैसे बुने हुए कपड़े में ग्रेन की समस्या ठीक कर सकते हैं। अगले पाठ में आप कपड़े को सिलने से पहले की सिकुड़ना सीखेंगे।